शादी करना चाहेंगे राहुल गांधी?
हाँ, क्यों नहीं?
बॉलीवुड एक्ट्रेस Sherlyn Chopra Rahul Gandhi से शादी करने के लिए तैयार हैं, लेकिन उन्होंने राहुल गांधी के सामने एक शर्त रखी है। वो शर्त भी आपको बताएंगे, लेकिन
आप शादी करना चाहेंगे राहुल गांधी?
हाँ, क्यों नहीं? बट मैं चाहूंगी कि शादी के बाद मेरा सरनेम चोपड़ा ही रहे।
आपको बता दें कि Sherlyn चोपड़ा बिग बॉस की फार्मर कंटेस्टेंट भी रह चुकी हैं और इस वक्त भी वो कहीं शॉर्ट वीडियोस में काम कर रही हैं, कहीं फिल्म्स उन्होंने बनाई हैं और इस वक्त वो एक वेब सीरीज़ की प्रमोशन में लगी हुई है। आपको बता दें कि जब मीडिया ने उनसे सवाल पूछा कि क्या आप राहुल गांधी से शादी करेंगी, तो उनने कहा हाँ क्यों नहीं, लेकिन मेरी एक शर्त है और वो शर्त ये है कि राहुल गांधी से शादी के बाद मैं अपना सरनेम चेंज नहीं करूंगी, यानी मैं अपना सरनेम चोपड़ा ही रखूंगी। हालांकि अभी तक राहुल गांधी का इस पर कोई भी रद्द-अमल सामने नहीं आया। राहुल गांधी की उम्र इस वक्त तिरपन साल है, यानी 53 इयर्स है और अभी तक राहुल गांधी की शादी नहीं हुई है। इससे पहले भी राहुल गांधी की शादी को लेकर कई बातें की गई, लेकिन अब Sherlyn चोपड़ा ने यहीं से उन्हें ऑफर दी है कि मैं राहुल गांधी से शादी के लिए तैयार हूं। और आप सभी जानते हैं कि राहुल गांधी को पार्लियामेंट से डिस्क्वालीफाई किया गया था क्योंकि उन्हें दो साल की सज़ा सुनाई गई थी। उसके बाद उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया और सुप्रीम कोर्ट से जाकर उन्हें इंसाफ मिला और चार अगस्त को सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें जो है इस केस पर, उनके इस केस पर जो है वो रोक लगा दी और इनका जो एमपी का पद था उसे फिर से रिस्टोर कर दिया। Sherlyn चोपड़ा अपने कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स के लिए हमेशा से ही जानी जाती हैं और अक्सर व बेशतर वो अपने ऐसे बयानात जारी करती हैं जो काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्शियल होते हैं। लेकिन एक वेब सीरीज़ की प्रमोशन के दौरान जब एक शख्स ने उन्हें, उनसे ये सवाल पूछा कि क्या आप राहुल गांधी से शादी करेंगी, तो इस पर Sherlyn चोपड़ा का साफ तौर पर कहना था कि मैं उनसे शादी करने के लिए तैयार हूं, बस मेरी एक शर्त है और मेरी शर्त अगर राहुल गांधी मानेंगे तो मैं राहुल गांधी से शादी करने के लिए तैयार हूं। और साथ ही साथ आपको ये भी बता दें कि जब उनका ये स्टेटमेंट सामने आया, बिल्कुल छोटी सी एक क्लिप थी जो इस वक्त सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है। Sherlyn चोपड़ा की ये क्लिप, Sherlyn चोपड़ा का ये बयान इस वक्त सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है। हर शख्स अपना अपना जो है वो रद्द-अमल ज़ाहिर कर रहा है, हर शख्स जो है वो अपने अपने कमेंट्स कर रहा है, लेकिन अभी तक राहुल गांधी का इस पर कोई भी रद्द-अमल सामने नहीं आया है। क्या राहुल गांधी भी इस पर कोई अपना रद्द-अमल जाहिर करेंगे, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन फिलहाल Sherlyn चोपड़ा ने अपना बयान जारी कर दिया। उन्होंने कहा है कि मैं पूरी तरह से तैयार हूं, अगर राहुल गांधी मेरे साथ शादी करते हैं मैं उनसे शादी करने के लिए तैयार हूं, बस शर्त इतनी सी है कि शादी के बाद जब हमारी शादी हो जाए मेरा सरनेम जो है वो चेंज नहीं होना चाहिए, मेरा सरनेम यही रहेगा, यानी मेरा सरनेम जो है वो चोपड़ा ही रहेगा, मैं गांधी सरनेम का इस्तेमाल नहीं करूंगी। बहरहाल इस वक्त जो है वो अपनी वेब सीरीज़ पुरुषपुर टू जो एकता कपूर की जानिब से एकता कपूर ने जो है वो बनवाई है, इसकी प्रमोशन में लगे हु, लगी हुई है और ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स पर जो है ये रिलीज़ भी हो चुकी है अट्ठाईस जुलाई को। और इस वक्त इसके अलावा भी आपने Sherlyn Chopra को कहीं फिल्म्स में काम करते हुए देखा होगा, कहीं उनकी फिल्म्स आपने देखी होंगी, कुछ शार्ट वीडियोस, शार्ट मूवीज़ भी आपने उनकी देखी होंगी। लेकिन अब जो ये कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट एक और Sherlyn Chopra का सामने आया, क्योंकि अपने बोल्ड और कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स के लिए जो है Sherlyn Chopra जानी जाती हैं और उन्होंने ये कहा है कि मैं राहुल गांधी से शादी करूंगी। फिलहाल अब अभी तक इस स्टेटमेंट को तकरीबन तीन से चार दिन गुजर चुके हैं, राहुल गांधी का अभी तक कोई भी रद्द अमल इस पर सामने नहीं आया। देखने वाली बात तो ये होगी कि क्या राहुल गांधी Sherlyn Chopra के इस स्टेटमेंट को लेकर कोई अपना रद्द अमल जाहिर करेंगे। बहरहाल आप लोग भी अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा।